विहार के नालंदा में गाय के गोबर से पेंट बनाया जा रहा है ऐसी पहली वार हुई है जब गाय के गोबर का इस्तमाल इस रूप में किया जा रहा है इसकी सुरुवात नालंदा जिले के एकर गंज सराय परखन इस्ठित तेलिया बिगा गउ निवासी संजय कुमार के द्वारा गउ में ही छोटा सा यूनिक लगा कर पेंट बनोने का काम किया जा रहा है या प्लांट खादी इंदिया द्वारा परधन मंत्री Employment Generation Program के तहत किया जा रहा है रूलर्ट खेतर में लोगों को रोजगार उपलवद कराने के लिए योजना के तहत इसे लगाया गया है देशवर में प्रार्टिक किर्थिक पेंट के नाम से जाना जाता है जबकि नालंदा महीं या प्रार्टिक पेंट की यूनित बायो और्गनिक पेंट के नाम से चलाया जा रहा है उहीं इसमें दिल्चसुब बात यह है कि 24 घंटे में 4000 लिटर पेंट बनाने की छमता यहां रख हुआ है और फिलाल यहां 2000 लिटर पेंट हर दिन बन रहे हैं गाय के गोबर से बने पेंट को असना कला भी मिला इसके पिछे एबम परियाबरन पूरत जीवानु रो एक TDR मशीन आता है जिसमें उस भूल को पिस करके उसका पेस्ट बना देते हैं पेस्ट को गरम करते हैं और उसमें से CMC अलग कर लेते हैं CMC को अलग करने के बाद उसमें टाल्क है, कैल्सियम कार्वोनेट है और बाइंडर है इसको मिला करके और कुछ और इंगरेडियेंट से जो कि हम बता नहीं सकते हैं चुकि यह यूएसपी है कंपनी का वो सब मिला करके हम लोग इसमें 12 तरह का प्राखिर्तिक चीज मिलाते और जिसे पेंट बनके त्यार होता है इसमें इमल्सन है और डिस्टेंपर है दो तरह का यह हम लोग वाइट बेस बनाते हैं और इसमें जितना भी कलर चाहें आप बना सकते हैं इसमें पिग्मेंट डाल करके बनाया जाता है यह आम पेंटों के मुकाबले यह किफायती है और पर्यावरन पूरक है सबसे बड़ा चीज यह है इसमें पर्यावरन को जरासा भी कहीं से किसी तरह का कोई दोस नहीं जाता है इसमें कोई स्मेल नहीं है जो आपके बच्चों के आँख में लगता है चाहे आप उसे जब सांस लेते हैं तो आपको छटी होती है सरीरिक वो एकदम नहीं होता, यह पर्यावरन पूरक है, और यह उस नुरोधक है, मतलब यह हीट को अंदर नहीं आने देता, इंटिरियर है, एकस्टिरियर है, जैसे भी पेंट करें, जिस भी कलर में करें, सबसे बड़ा चीज यह गरीब लोगों के, जो गाय पाला हुए, दो बेनिफिट भी देते हैं, और उससे पेंट बना करके हम बजार में इसको लाते हैं, जो की पूरी तरह से प्राकिर्थिक और इको फ्रेंडली, मेरा नाम संजय हुआ,